जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के प्रमुख मंदिर के बारे में। तो दोस्तों ये वीडियो पार्ट टू है, पार्ट वन में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो पार्ट वन का जो वीडियो का लिंक है वो आपके लिए आई बटन पर मिल जाएगा, आप वहां से जाकर इस वीडियो का पार्ट वन भी देख सकते हैं। दोस्तों इन दोनों वीडियोज़ में हमने ट्वेंटी प्लस मंदिर कवर किए हैं जो कि इंडिया के फेमस Temples हैं और इनमें से एक ना एक क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आता रहता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन हैं आपके option A Kolkata, option B Bangalore, option C Lucknow and option D है आपका माउंट आबू। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी माउंट आबू, जो कि दोस्तों राजस्थान में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं Rajasthan, Andhra Pradesh, Assam and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो सही आंसर है आपका वो है ऑप्शन सी असम, यानी कि गुवाहाटी। तो जो कामाख्या मंदिर है दोस्तों वो असम में स्थित है। ठीक है, असम के गुवाहाटी शहर में कामाख्या मंदिर स्थित है, बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, बद्रीनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके Chamoli Uttarakhand, option B Kolkata, option B Patna and option D Delhi. तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा ऑप्शन ए चमोली उत्तराखंड। जी हाँ दोस्तों, बद्रीनाथ मंदिर जो है वो चमोली डिस्ट्रिक्ट में है और चमोली डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन हैं आपके कर्नाटक, उत्तराखंड, तमिलनाडु और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो मीनाक्षी मंदिर है वो स्थित है आपका मदुरई में और मदुरई कहाँ पर है? तमिलनाडु में। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही answer option C Tamil Nadu Madurai. Next question है आपका अमरनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके option A Pahalgam, option B Mathura, option C Kanpur and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए पहलगांव। अमरनाथ मंदिर है दोस्तों पहलगांव में और पहलगांव कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप इस वीडियो की pdf फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो की pdf फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses को ज्वाइन करना होगा, जिसमें दोस्तों हम डेली हमारी जो वीडियोस अपलोड होती हैं उनकी pdf शेयर करते रहते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ से आपको कोई भी pdf डाउनलोड करने के लिए कोई भी पैसा नहीं देना होता है। ये जो PDFs होती हैं बिल्कुल मैं आपको फ्री देता हूँ। दोस्तों ऐसे बहुत से बहुत कम चैनल होंगे जो आपके लिए pdf फाइल के लिए फ्री में उपलब्ध कराते हों, लेकिन मैंने कभी भी pdf का कोई भी पैसा नहीं लिया है। आप बिल्कुल फ्री में ये pdf के लिए डाउनलोड कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके Konark, option B Dehradun, option C Jammu और कश्मीर एंड ऑप्शन डी है आपका दिल्ली। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन ए उड़ीसा, यानी कि कोणार्क। तो सूर्य मंदिर जो है वो कोणार्क जिले में स्थित है। कोणार्क कहाँ पर है? उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, वैष्णो देवी मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके ग्वालियर, पटना, रानीखेत और कटरा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है option D Katra, Jammu Kashmir. Question number eight है, योगिनी मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके Madhya Pradesh Khajuraho, option B Sikkim, option C Uttarakhand and option D है आपका हिमाचल प्रदेश। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए मध्य प्रदेश के खजुराहो जिले में योगिनी मंदिर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके आगरा उत्तर प्रदेश, शिमला हिमाचल प्रदेश, तंजौर तमिलनाडु या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है ऑप्शन सी तंजौर तमिलनाडु। बृहदेश्वर मंदिर जो है दोस्तों वो तंजौर जिले में स्थित है, जो कि तमिलनाडु स्टेट में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तिरुपति मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसके लिए तिरुपति बालाजी मंदिर के नाम से जानते हैं दोस्तों, और ये मंदिर स्थित है आपके चित्तूर में, जो कि आंध्र प्रदेश में है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए चित्तूर आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के दस क्वेश्चंस। पिछले दस मंदिर में पार्ट वन में अपलोड कर चुका हूँ। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उस वीडियो को भी देखें, क्योंकि उसमें भी मैंने जो मंदिर लिए हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट और फेमस मंदिर हैं। ठीक है, ये जो क्वेश्चंस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम्स के लिए, खास करके दोस्तों आर्मी के एग्जाम्स में इसमें से एक क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के लिए भी बताएं कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ये जो वीडियो है इसके लिए अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।